Hello students, welcome to Roshan ki class YouTube channel. दोस्तों, आप सभी का आज की इस पाठ्य योजना की वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम यहाँ पे देखने वाले हैं इकोनॉमिक्स यानी कि अर्थशास्त्र की पाठ्य योजना। तो बस इतना ही रिक्वेस्ट रहता है, पाठ्य योजना की वीडियो जब मैं आप लोगों को बताता हूँ तो आप लोग पूरी वीडियो देखा करिए, जिससे मैं आप लोगों को जो भी इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ वो पूरी इन्फॉर्मेशन, पूरी नॉलेज आप तक पहुँचा सकूँ, क्योंकि आधी अधूरी नॉलेज से कोई फ़ायदा नहीं होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। ऐसी वीडियो डेली बेसिस पे देखने के लिए Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ Bell icon जरूर दबा के रखिएगा। जिस भी पेज से आप पाठ्य योजना बनाना स्टार्ट करते हैं उसके पहले पेज पे इस तरीके से बीचों बीच सबसे ऊपर पाठ्य योजना संख्या लिखनी होती है, ठीक है। इसको कलर चेंज कर लेता हूँ मैं। इस तरीके से पाठ्य योजना संख्या लिख लीजिएगा। उसके बाद इस तरीके से विद्यालय का नाम लिखना है, जिस विद्यालय में पाठ्य योजना पढ़ाने के लिए जाएंगे। छात्राध्यापक या फिर छात्राध्यापिका का नाम, जो भी लड़के हैं तो छात्राध्यापक का नाम, लड़की हैं तो छात्राध्यापिका का नाम। फिर उसके बाद इस तरीके से बॉक्स बना के आपको दिनांक लिखना है, यानी कि डेट लिखना है, जिससे ये पता चलता है आपने किस डेट में कौन सी पाठ्य योजना पढ़ाई है। कक्षा की बात की जाए तो नौवीं और दसवीं क्लास के लिए है, आप सभी को पता है इकोनॉमिक्स class 9 से स्टार्ट होता है। वर्ग अ है, चक्र यहाँ पे सेकंड है। विषय यहाँ पे अगर बात करें तो अर्थशास्त्र लिखिएगा, अवधि चालीस मिनट का है। अगर थोड़ा बहुत भी आपको देखने में यहाँ पे प्रॉब्लम हो तो याद रखिएगा, मैं एक एक चीज़ आपको पढ़ के बता रहा हूँ और एक पेज तक इतना थोड़ा सा धुंधला है, थोड़ा बहुत इसको मैं पढ़ के बता दूँगा, उसके आगे सही है। प्रकरण है मुद्रा का इतिहास, ठीक है, मुद्रा का इतिहास। सामान्य उद्देश्य अब आता है हेडिंग। सामान्य उद्देश्य हेडिंग का मतलब आप सभी को पता है, अगर आप मेरी वीडियोस देखे होंगे तो। सामान्य उद्देश्य का मतलब होता है आपका जो विषय होता है उसको पढ़ाने के बाद बच्चों को आप क्या सिखाना चाहते हैं, उनके अंदर किस प्रकार का नॉलेज डेवलप करना चाहते हैं, उसके बारे में सामान्य उद्देश्य में कम से कम तीन से चार पॉइंट, मैक्सिमम आठ से दस पॉइंट लिख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे पहला पॉइंट है मुद्रा को परिभाषित कर सकेंगे छात्र। दूसरा पॉइंट है छात्रों को मुद्रा से परिचित कराना। तीसरा पॉइंट है मुद्रा का लेन देन संबंधी जानकारी प्रदान करना। चौथा पॉइंट है वस्तु विनिमय के बारे में ज्ञान विकसित करना। ये हो गया सामान्य उद्देश्य के चारों पॉइंट। उसके बाद विशिष्ट उद्देश्य आता है। विशिष्ट उद्देश्य का मतलब होता है आपका जो टॉपिक है, जैसे आज का हमारा टॉपिक क्या है, मुद्रा का इतिहास। तो मुद्रा का इतिहास पढ़ाने के बाद बच्चों को क्या आप नॉलेज देना चाहते हैं, उनके अंदर किस प्रकार का नॉलेज डेवलप करने की अपेक्षा रखते हैं आप, इसके बारे में यहाँ पे विशिष्ट उद्देश्य में कम से कम दो से तीन पॉइंट, मैक्सिमम पाँच से छः पॉइंट लिख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे लिखा गया विशिष्ट उद्देश्य, यहाँ पे शिक्षणोपरांत यानी कि शिक्षण के उपरांत ये बच्चे ये सारी चीज़ें जान जाएंगे। तो यहाँ पे देखेंगे पहला हेडिंग है ज्ञानात्मक। इसमें देखिए लिखा गया पॉइंट मुद्रा के विकास की व्याख्या करने योग्य बनाना बच्चों को। दूसरा पॉइंट है बोधात्मक। इसमें देखिए लिखा गया मुद्रा के विकास के इतिहास को वर्गीकृत कर सकेंगे बच्चे। नेक्स्ट हेडिंग है क्रियात्मक। यहाँ पे देखिए क्रियात्मक लिखा है, ध्यान से देख लीजिएगा। पहला इसमें पॉइंट है मुद्रा के बारे में प्रत्यास्मरण कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है मुद्रा के विकास की व्याख्या कर सकेंगे। अब अगली हेडिंग है यहाँ पे सहायक सामग्री। सहायक सामग्री के अंतर्गत आपको उन सभी सामग्रियों के बारे में लिखना होता है जिसकी सहायता शिक्षण कार्य करने के लिए बच्चे लेते हैं। तो यहाँ पे चौक, डस्टर, ये सारी चीज़ें आप यूज करते ही हैं, लपेट फलक, संकेतक, डस्टर, ये सारी चीज़ें यहाँ पे आप लिख सकते हैं इसमें।
पूर्व ज्ञान है अगली हेडिंग। पूर्व ज्ञान में लिखना होता है कि बच्चों को अभी तक क्या नॉलेज है, ये एज्यूम करना होता है आपको। तो यहाँ पे देखिए लिखा गया है, छात्र मुद्रा के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं। अगर मुद्रा से रिलेटेड आपको और लेसन प्लान चाहिए तो ऊपर आई बटन पे देख लीजिएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ से भी आप मुद्रा के बारे में कुछ लेसन प्लान और है वो भी आप देख सकते हैं। अगली हेडिंग यहाँ पे प्रस्तावना के प्रश्न, या फिर आप इकोनॉमिक्स वाले अर्थशास्त्र वाले पाठ्य योजना के प्लेलिस्ट में भी जाके आप देख सकते हैं। प्रस्तावना के प्रश्न हैं। प्रस्तावना के प्रश्न बनाते समय कुछ बातों का ध्यान रखना होता है, उसको ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे कम से कम तीन प्रश्न पूछ के अपना प्रकरण निकलवा सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से छः प्रश्न पूछा जा सकता है अपना प्रकरण निकलवाने के लिए। तो इसको तीन कॉलम में देखिए यहाँ पे डिवाइड किया गया है, क्रम संख्या, छात्राध्यापक या फिर छात्राध्यापिका क्रिया, छात्र कथन। पहला प्रश्न है, जब हमें कोई चीज़ चाहिए होता है तो हम क्या करते हैं? बच्चे बोलेंगे उसे हम खरीदते हैं। दूसरा प्रश्न है, हम वस्तु को कहाँ से खरीदते हैं? बच्चे बोलेंगे दुकान से। तीसरा प्रश्न है, दुकान पर हमें वस्तुएं कौन देता है? बच्चे बोलेंगे दुकानदार। चौथा प्रश्न है, दुकानदार वस्तुओं को देने के बदले हमसे क्या लेता है? बच्चे बोलेंगे पैसा, या फिर ऐसे बोल, बोल सकते हैं कि इसको अर्थशास्त्र की भाषा में क्या बोलते हैं, तो बच्चे बोलेंगे पैसा बोलेंगे। हो सकता है क्लास नाइन्थ के बच्चे हैं, छो, छो, छोटे तो हैं नहीं क्लास नाइन टेंथ के, तो मुद्रा जरूर बोलेंगे क्योंकि इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पे जैसे मुद्रा आएगा, यहाँ पे मुद्रा लिखना हो मुद्रा लिख दीजिएगा। उसके बाद पांचवा प्रश्न पूछेगा, मुद्रा के बारे में आप लोग क्या जानते हैं, विस्तारपूर्वक बताइए। हो सकता है कोई बच्चा बता ले जाए, ज़्यादातर बच्चे नहीं बता पाएंगे तो ये समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा। जैसे ही समस्यात्मक प्रश्न होगा आपको अपना उद्देश्य कथन बोलना होता है। देखिए यहाँ पे आप साफ साफ दिखेगा आप लोगों को, उद्देश्य कथन है, आज हम लोग मुद्रा के इतिहास के और उसके विकास के बारे में पढ़ेंगे। प्रस्तुतिकरण अब स्टार्ट कर सकते हैं, बच्चों को पता चल गया कि उनको मुद्रा के इतिहास के बारे में आप पढ़ाने वाले हैं। प्रस्तुतिकरण को यहाँ पे देखेंगे, पांच कॉलम में डिवाइड किया गया है, क्रम संख्या, शिक्षण बिंदु, छात्राध्यापक क्रिया या फिर छात्राध्यापिका क्रिया, छात्र कथन, श्यामपट्ट कार्य। पहला शिक्षण बिंदु है वस्तु विनिमय का अर्थ। छात्राध्यापक कथन में इसके बारे में व्याख्या की गई है। शुरुआत में मनुष्य की आवश्यकताएं सीमित थी, वह स्वयं ही अपनी आवश्यकताओं की वस्तुएं तैयार तैयार कर लेता था, इसलिए उस समय विनिमय का जन्म नहीं हुआ था। लेकिन समय के साथ साथ व्यक्ति की आवश्यकताएं बढ़ी और वह सभी वस्तुओं का निर्माण नहीं कर सकता है, इसलिए वह विनिमय प्रथा का जन्म हुआ, वस्तु विनिमय प्रथा का जन्म हुआ। वस्तु विनिमय में व्यक्ति अपने पास जो सामान ज़्यादा होता है होता था वह उस व्यक्ति को देता था जिसके पास वह सामान मतलब नहीं है, जिसकी पहले इसके सामने देख लीजिए, फिर नीचे चल के दिखाता हूँ आप लोगों को। छात्र वाले कथन में लिखा गया, छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे, व्याख्या को सुनेंगे और वस्तु यहाँ पे विनिमय लिख दीजिए श्यामपट्ट कार्य पे। व्यक्ति को आवश्यकता होती है। साधारण शब्दों में वस्तु के बदले वस्तु, सेवा के बदले सेवा, सेवा के बदले सामान का आदान प्रदान ही वस्तु विनिमय कहलाता है। इस काल में व्यक्ति वही कार्य करता था जिससे जिसमें वह निपुण था। विकासात्मक प्रश्न है, वस्तु के बदले वस्तु और सेवा के बदले सेवा को क्या कहते हैं? बच्चे बोलेंगे वस्तु विनिमय। दूसरा प्रश्न है, शुरुआत में मनुष्य की आवश्यकताएं कैसी थी? बच्चे बोलेंगे शुरुआत में मनुष्य की आवश्यकताएं सीमित थी। तीसरा प्रश्न है, व्यक्ति पहले कैसा कार्य करता था? बच्चे बोलेंगे जिसमें वह निपुण था होता था। चौथा प्रश्न है, वस्तु विनिमय की के लिए किस दशा, कौन सी दशाएं होनी चाहिए? बच्चे बोलेंगे यहाँ पे समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा, नहीं बता पाएंगे। अब यहाँ पे देखेंगे, इसके सामने देखिए प्रश्नोत्तर विधि कार्य लिखा गया, प्रश्नोत्तर विधि लिख दीजिएगा यहाँ पे, प्रश्नोत्तर विधि, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पे लिखा गया, आइए हम लोग वस्तु विनिमय के लिए दशाओं को जानते हैं कि किस दिशा में वस्तु विनिमय होती है। दूसरा शिक्षण बिंदु यहाँ पे अब वही होगा, वस्तु विनिमय के लिए दशाएं। स्पष्टीकरण है यहाँ पे, देखिए ध्यान से। वस्तु विनिमय उसी दशा में हो सकता है जहाँ का समाज छोटा हो, पिछड़ा हुआ हो। वस्तु विनिमय के लिए मनुष्य की आवश्यकताएं सीमित होनी चाहिए, क्योंकि अगर आवश्यकताएं असीमित होंगी तो वह तो वस्तु विनिमय संभव नहीं होगा। दोहरा संयोग होना चाहिए, मतलब हमारे पास जो वस्तु है उसकी आवश्यकता दूसरे व्यक्ति को हो और जिस उसके पास वो वस्तु हो जिसकी हमें आवश्यकता हो। लोगों में आपस में विश्वास हो, तब वस्तु विनिमय की दशा बनेगी। छात्र वाले कॉलम में देखिए लिखा गया है यहाँ पे, छात्र ध्यानपूर्वक व्याख्या को सुनेंगे। यहाँ पे लिखा गया श्यामपट्ट पे वस्तु विनिमय के लिए दशाएं। अब यहाँ पे तीसरा शिक्षण बिंदु है, देखिए लिखा गया वस्तु विनिमय की कठिनाइयाँ, कि वस्तु विनिमय में कौन कौन सी कठिनाइयाँ आती हैं। स्पष्टीकरण है, वस्तु विनिमय की बहुत सारी बाधाएं हैं, जैसे दोहरे संयोग का अभाव, मतलब कमी के आ, मतलब कमी। इसके बाद सर्वमान्य मूल्य मापक की कठिनाई होना, यानी कि यहाँ पे जो मूल्य का मापन हम जैसे करते हैं रुपए का, दूसरे देश में हमको रुपए का मापन नहीं होगा तो वहाँ पे विनिमय करने में दिक्कत होगी, ठीक है। वस्तु विभाजन की कठिनाई होती है, वस्तु के लिए मूल्य संचय की कठिनाई, मूल्य हस्तांतरण की कठिनाई। अब आता है बोध प्रश्न, इसको भी तीन कॉलम में डिवाइड किया गया है, क्रम संख्या, छात्राध्यापिका क्रिया या फिर छात्राध्यापिका छात्राध्यापक कथन और उसके बाद छात्र कथन। पहला बोध प्रश्न है, वस्तु विनिमय के लिए समाज कैसा होना चाहिए? बच्चे बोलेंगे पिछड़ा और छोटा। दूसरा प्रश्न है, वस्तु विनिमय में आवश्यकताएं कैसी होनी चाहिए? बच्चे बोलेंगे सीमित, ठीक है। तीसरा प्रश्न है, वस्तु विनिमय में लोगों के में आपस में क्या होना चाहिए? बच्चे बोलेंगे विश्वास। चौथा प्रश्न है, वस्तु विनिमय की कठिनाइयाँ कौन कौन सी होती हैं? बच्चे नहीं बता पाएंगे, समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा। फिर पांचवा प्रश्न है, वस्तु विनिमय से बचने के लिए किसका जन्म हुआ? बच्चे इसको भी नहीं बता पाएंगे, मौन हो जाएंगे। अब श्यामपट्ट सारांश है, श्यामपट्ट सारांश में जो आपने पढ़ाया उससे सारी चीज़ें तो आप नोट नहीं कर देंगे श्यामपट्ट पे, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपने पढ़ाया उसको सारी चीज़ों को श्यामपट्ट पे लिख दीजिए, जिससे बच्चे आसानी से अपनी नोटबुक में उस चीज़ को उतार सकें। तो यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न है, पहला पॉइंट है, एक वस्तु का दूसरी वस्तु के लिए किया गया प्रत्यक्ष आदान प्रदान वस्तु विनिमय कहलाता है। दूसरा पॉइंट है, वस्तु विनिमय की कठिनाइयों को दूर करने के लिए मुद्रा की उत्पत्ति हुई। तीसरा प्रश्न पॉइंट है यहाँ पे, वस्तु मुद्रा युग में वस्तु को मुद्रा के रूप में प्रयोग किया जाता है। चौथा पॉइंट है, वर्तमान में तीन प्रकार की मुद्रा प्रचलित हैं, पहला पत्र मुद्रा, दूसरा धातु मुद्रा और तीसरा साख मुद्रा। ये हो गया तीन प्रकार के मुद्राएं। मूल्यांकन प्रश्न है, ध्यान से देखिएगा। पहला, आखेट युग में मुद्रा के रूप में किसका प्रयोग होता था? दूसरा यहाँ पे पॉइंट है, प्राचीन युग में लोगों की आवश्यकताएं कैसी थी? तीसरा पॉइंट है, प्रश्न है यहाँ पे, वस्तु विनिमय की कठिनाइयों से बचने के लिए किसका जन्म हुआ? चौथा प्रश्न है, वस्तु विनिमय में किसका विनिमय होता है था? और पांचवा प्रश्न है, चेक, बिल, हुंडी आदि किस प्रकार की मुद्रा है? लास्ट हेडिंग आप सभी को पता है, गृह कार्य होता है लेसन प्लान में लास्ट हेडिंग सभी जगहों पे होमवर्क होता है और एग्जामर भी ये चेक करता है, पूछता है आपसे कभी-कभी कि लेसन प्लान यानी कि पाठ्य योजना का अंतिम अंतिम हेडिंग क्या होती है, तो बच्चों से आप बता सकते हैं उसको गृह कार्य। तो यहाँ पे देखिए प्रश्न दिया गया बच्चों को घर से करके लाने के लिए, छात्रों कल आप लोग मुद्रा के इतिहास का विस्तृत अध्ययन करके आएंगे। तो दोस्तों ये था आज का लेसन प्लान। आशा करता हूँ आप लोगों को आज का लेसन प्लान पसंद आया होगा, आप लोगों की हेल्प जरूर हुई होगी। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, आप लोगों के लिए इतनी मेहनत डेली बेसिस पे की जा रही है। और ऐसी वीडियो डेली बेसिस पे देखने के लिए Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ Bell icon जरूर दबा के रखिएगा। और इसके अलावा अगर आप लोगों को कोई भी लेसन प्लान चाहिए तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बोल सकते हैं, मैं एक से दो दिन के अंदर आप लोगों की वीडियो चैनल के माध्यम से आप तक पहुँचा दूंगा। तो स्टूडेंट्स अगर इस वीडियो की आपको पीडीएफ चाहिए तो Roshan Ki Class Telegram channel से जाके बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।